नमस्कार, मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. इस यह वीडियो प्रैक्टिस सेट के रूप में है। इसमें कुल प्रश्नों की संख्या 50 है और यह 50 प्रश्न आपको इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, भौतिकी और रसायन शास्त्र विषय से मिलेगा। हो सकता है कि यह जो 50 प्रश्न का संग्रह किया गया है इसमें कुछ प्रश्न आपको कठिन लगे, लेकिन समान रूप से यह सभी प्रश्न परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। किसी न किसी प्रतियोगिता परीक्षा में यह सभी प्रश्न पूछे गए हैं, उन्हीं प्रश्नों को यहाँ पे संग्रहित किया गया है। प्रश्नों का स्तर कुछ उच्च रखा गया है, लेकिन ऐसा प्रश्न का भी अभ्यास आपको करने की आवश्यकता है। प्रश्न की शुरुआत करने के पहले आपको याद करा दूं, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलेंगे और चैनल पर यदि आप पहली बार हैं तो परीक्षा की तैयारी के लिए आप चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। प्रश्न की शुरुआत हम लोग करें। हड़प्पा यानी कि सिंधु सभ्यता, यह आपका इतिहास से प्रश्न बनेगा। पहला प्रश्न है, इस सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। ऑप्शन को थोड़ा हम लोग यहाँ पे सुधारेंगे। 2800 ईस्वी पूर्व से 2000 ईस्वी पूर्व, 2500 ईस्वी पूर्व से 1750 ईस्वी पूर्व, दोनों इनमें से कोई नहीं। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर बी होगा, नहीं 2500 ईस्वी पूर्व से 1750 ईस्वी पूर्व। और यह जो हड़प्पा सभ्यता थी, यानी कि सिंधु घाटी की सभ्यता भी इसे कह सकते हैं, तो इस सभ्यता की खोज यानी कि इस सभ्यता को खोज करने वाले दयाराम दयाराम सहनी था। इन्होंने ही इस सभ्यता की खोज की थी, तो इसे भी याद रखेंगे, यह भी पूछा जाता है। अगला प्रश्न है दूसरा नंबर, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन थी? यानी कि यह जो हड़प्पा सभ्यता है, सिंधु घाटी की सभ्यता है, वह किस सभ्यता के समकालीन, किस सभ्यता के इक्विवेलेंट थी? यानी वहाँ पे वह भी सभ्यता चल रही थी और यहाँ सिंधु घाटी की भी सभ्यता चल रही थी, यानी उसके बराबर कौन सी थी? पहला यहाँ पे ऑप्शन है मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीन की सभ्यता, या तो फिर ऑप्शन नंबर डी आपका है उपर्युक्त सभी। तो सिंधु घाटी की सभ्यता मिस्र की सभ्यता के भी समकालीन थे, मेसोपोटामिया की सभ्यता की भी समकालीन थी और चीन की सभ्यता की समकालीन थी, अर्थात ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। और इससे रिलेटेड कुछ और भी हम लोग बात कर लें कि यह सभ्यता यानी कि सिंधु घाटी की सभ्यता, इसका जो विस्तार था, इसका जो एरिया था वह पंजाब, इसके बाद राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान तक यह फैला हुआ था।
अगला प्रश्न है तीसरा नंबर, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? सुरकोटदा, बनावली, यानी बनवाल, बनावली इसको पढ़ेंगे, लोथल, कालीबंगा। तो सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष सुरकोटदा से प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न है चौथा नंबर, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? इसी दो ऑप्शन में हम लोग सही आंसर ढूंढ लेंगे, राजस्थान है और गुजरात है। तो सिंधु घाटी स्थल कालीबंगा, यानी सिंधु घाटी का एक स्थल था कालीबंगन, और यह किस प्रदेश में है? भारत में ही स्थित है। तो किस राज्य में, किस प्रदेश में स्थित है? तो इसका राइट आंसर आपका राजस्थान होगा, ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद हम लोग चले पांचवा नंबर प्रश्न में, किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में किया जाता था? यानी हड़प्पा काल में मुद्राएं बनाई जाती थी तो उसमें किसका उपयोग किया जाता, किस पदार्थ का उपयोग किया जाता था, यह पूछा गया है। ऑप्शन है टेराकोटा, कांसा, तांबा या तो फिर लोहा। तो टेराकोटा पदार्थ का उपयोग हड़प्पा के लोग मुद्राओं के यानी कि सिक्कों के जो करेंसी होता है उसका निर्माण में टेराकोटा का प्रयोग करते थे, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है छठा नंबर, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? यानी हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी, यहाँ पे यह पूछा गया है। कांस्य युग की थी, ना पाषाण युग की थी, या तो पूरा पाषाण युग की थी, या तो फिर डी नंबर ऑप्शन आपका है लौह युग की थी। तो हड़प्पा सभ्यता यह कांस्य युग की सभ्यता थी, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है सातवां नंबर, सिंधु सभ्यता के घर किस बनाए जाते थे, यानी किस से, इसको किस के स्थान पे पढ़ेंगे, किस से बनाए जाते थे। सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? ईंट से, बांस से, पत्थर से, लकड़ी से। तो सिंधु घाटी के सभ्यता के घर ईंट से बनाए जाते थे, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है आठवां नंबर, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? ऑप्शन यहाँ पे हम लोग देखेंगे, मुद्रा, कांसे के औजार, कपास या तो फिर जौ में थे। तो आपका राइट आंसर कपास होगा। कपास के उत्पादन में वह सर्वप्रथम था, नहीं सबसे आगे था। अगला प्रश्न है नौ नंबर, सिंधु सभ्यता का बंदरगाह कौन सा था? कालीबंगा, लोथल, रोपड़ या तो फिर मोहनजोदड़ो था। तो सिंधु सभ्यता का बंदरगाह लोथल था, यानी यहीं से व्यापार किया जाता था, ऑप्शन नंबर बी।
इसके बाद अगला प्रश्न में हम लोग चलें दस नंबर में, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या था, यानी कि सबसे प्रॉपर नाम क्या था, यह पूछा है। हड़प्पा सभ्यता, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उपयुक्त नाम हड़प्पा सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता था। तो यहाँ तक हम लोग दस प्रश्न इतिहास से रिलेटेड देखा और यह भी एक चैप्टर था हड़प्पा या तो फिर सिंधु घाटी की सभ्यता, उसी से सभी प्रश्नों को उठाया गया था। इसके बाद हम लोग आगे चलें, भारत का संवैधानिक इतिहास, यानी यह राजनीतिक शास्त्र से प्रश्न होगा। पहला प्रश्न है, पूना पैक्ट कब हुआ? 1932, 33, 34 या तो 1935 ईस्वी में। तो पूना पैक्ट 1932 ईस्वी में संपन्न हुआ था और पूना पैक्ट डॉक्टर भीमराव अंबेडकर तथा महात्मा गांधी के बीच, महात्मा गांधी के मध्य आपस में बातचीत हुई थी और वह पूना पैक्ट के रूप में जाना जाता है। और ईस्वी में तो हम लोग देख ही लिए थे कि 1932 ईस्वी में यह संपन्न हुई थी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। अगला प्रश्न है बारह नंबर प्रश्न, मार्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था? मार्ले मिंटो सुधार का क्या उद्देश्य था? तो इसमें है ऑप्शन पृथक निर्वाचन प्रणाली, भारतीयों की भागीदारी बढ़ाना, युद्ध में सहयोग हेतु तैयार करना या तो पूर्ण स्वतंत्रता देना। तो मार्ले मिंटो सुधार का मुख्य उद्देश्य पृथक निर्वाचन यानी कि अलग निर्वाचन प्रणाली की व्यवस्था की गई थी इस सुधार में, और यह सुधार मार्लो मिंटो सुधार 1909 ईस्वी में किया गया था। यह भी पूछा जाता है, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुसलमान के लिए, मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लगाया गया था, यानी प्रारंभ किसके द्वारा लाया गया था? मैं हटा देंगे इसको, किसके द्वारा लाया गया था? तो यहाँ पे ऑप्शन है क्रिप्स मिशन, मार्ले मिंटो सुधार, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार और भारत सरकार अधिनियम। तो स्पष्ट है कि मुसल, मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचन मंडल का प्रारंभ मार्लो मिंटो सुधार के द्वारा लाया गया था और 1909 ईस्वी था, जिसे हम लोग पीछे भी देखे थे। इसके बाद अगला प्रश्न है चौदह नंबर, मार-, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का सार क्या था, यानी कि उसका तथ्य क्या था? ऑप्शन है राज्यों की स्वायत्तता, स्वायत्तता इसको इस प्रकार पढ़ेंगे, प्रांतों में दोहरा शासन, हिंदू मुस्लिम हेतु अलग-अलग निर्वाचन व्यवस्था राज्यपाल को वीटो शक्ति। तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का तथ्य था, प्रावधानों का सार था प्रांतों में दोहरा शासन। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? तो यही सरकार थी, लेबर पार्टी की सरकार थी। यही ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न है सोलह नंबर, भारत की राष्ट्रीय आय। तो यहाँ से अर्थव्यवस्था से रिलेटेड प्रश्न होगा, इसको हम लोग देखेंगे। भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किसका था? कृषि क्षेत्र का, विनिर्माण क्षेत्र का, व्यापार क्षेत्र का या तो फिर बैंकिंग क्षेत्र का था? तो इसका राइट आंसर बी निर्माण क्षेत्र का होगा, यानी कि विनिर्माण क्षेत्र में भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान होता है। अगला प्रश्न है सत्रह नंबर, भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत क्या है? कृषि क्षेत्र, सेवा क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, व्यापार क्षेत्र। तो भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत सेवा क्षेत्र होता है, यानी कि इससे ही सबसे अधिक इनकम होती है राष्ट्र को, भारत को। इसके बाद आगे चले हम लोग 18 नंबर प्रश्न, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती जाती है राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र का अंश होता है, घटता है तत्पश्चात बढ़ता है, बढ़ता है तत्पश्चात घटता है, बढ़ता जाता है या तो फिर घटता जाता है। तो इसका राइट ऑप्शन यहाँ पे बढ़ता जाता है होगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित हो जाती है, इम्प्रूव करता है, विकास करने लगता है, तो राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र का जो अंश है वह बढ़ते जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इसके बाद आगे चले हम लोग अगला प्रश्न में 19 नंबर, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना कब हुई थी? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जिसे शॉर्टकट में सी एस ओ कहा जाता है, यानी कि सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि इसकी स्थापना कब हुई थी यह पूछी गई है। तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना हुई थी, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद आगे चलें 20 नंबर प्रश्न में, भारत में राष्ट्रीय विकास की माप के लिए कौन सा बेहतर माप है? ऑप्शन है रोजगार, निर्यात का आकार, ग्रामीण उपभोग या तो फिर राष्ट्रीय आय। तो यह जो नेशनल इनकम है, राष्ट्रीय आय, यही ऑप्शन नंबर डी सही होगा, यानी कि भारत में राष्ट्रीय विकास की माप के लिए बेहतर माप है।
इसके बाद आगे है इक्कीस नंबर प्रश्न, हिंदू वृद्धि दर किससे रिलेटेड है, किससे संबंधित है? प्रति व्यक्ति आय से, राष्ट्रीय आय से, साक्षरता से या तो फिर जनसंख्या से। तो हिंदू वृद्धि दर यह राष्ट्रीय आय से रिलेटेड है, हिंदू वृद्धि दर, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है बाईस नंबर, उन्नीस सौ उनचास में गठित राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसी दोनों में से ऑप्शन में से आपका सही है गाडगिल है या तो फिर महालनोबिस है। तो आपका बी नंबर ऑप्शन सही होगा, यानी कि महालनोबिस उन्नीस सौ उनचास में गठित राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है तेईस नंबर, स्वतंत्रता पूर्व भारत की राष्ट्रीय आय के संबंध में किसने अनुमान लगाए थे? नेशनल सैंपल सर्वे, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, नौरोजी और सिराज, उपर्युक्त सभी। तो आपका राइट आंसर सी होगा, नौरोजी और सिराज। इनके द्वारा ही स्वतंत्रता यानी भारत की आज़ादी के पहले भारत की राष्ट्रीय आय के संबंध में इन्होंने ही अनुमान लगाया था। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किसका होता है? प्राथमिक क्षेत्र का, द्वितीयक क्षेत्र का, तृतीयक क्षेत्र का या तो सभी का बराबर होता है। तो यहाँ पे तृतीयक क्षेत्र का योगदान भारत की राष्ट्रीय आय में सबसे अधिक होती है, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद 25 नंबर प्रश्न में हम लोग आ चुके हैं, भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का सबसे कम योगदान होता है? प्राथमिक क्षेत्र का, द्वितीयक क्षेत्र का, तृतीयक क्षेत्र का या तो इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे भारत की राष्ट्रीय आय में सबसे कम योगदान द्वितीयक क्षेत्र का होता है, ऑप्शन नंबर बी। अब 26 नंबर प्रश्न ज्योग्राफी का यानी कि भूगोल का यहाँ से प्रारंभ होगा और इस विषय का चैप्टर अक्षांश और देशां देशांतर से रिलेटेड जो महत्वपूर्ण प्रश्न था उसको यहाँ पे लिया गया है। तो चलिए 26 नंबर प्रश्न की शुरुआत हम लोग करें। भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी क्या कहलाती है? ऑप्शन है प्रधान देशांतर, देशांतर, अक्षांश या इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे अक्षांश होगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी अक्षांश कहलाती है। अगला प्रश्न है 27 नंबर, कौन सा बृहत वृत्त का उदाहरण है? यानी कौन सा बृहत वृत्त, बड़ा सा वृत्त का उदाहरण, कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा या तो फिर आर्कटिक रेखा है। तो भूमध्य रेखा बृहत वृत्त का उदाहरण हो सकता है।
अट्ठाईस नंबर प्रश्न, ध्रुव की तरह यानी ध्रुव की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? तो यह घटता जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। इसके बाद उनतीस नंबर प्रश्न है, धरातल पर एक डिग्री यानी कि एक डिग्री अक्षांश की दूरी किसके बराबर होती है? ग्यारह किलोमीटर या तो फिर एक सौ ग्यारह किलोमीटर। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, एक सौ एक सौ ग्यारह किलोमीटर होती है, इसी के बराबर होती है एक डिग्री में। अगला प्रश्न है तीस नंबर, वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो भागों में बांटती, बनाती है या तो बांटती है, क्या कहलाती है? भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा, इनमें से कोई नहीं। आपका राइट आंसर ए होगा, यानी भूमध्य रेखा वह कहला जाती है। इकतीस नंबर, एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पे होती है? तो यह मकर रेखा पे होती है। ऑप्शन नंबर बी, एक डिग्री देशांतर की सबसे अधिक दूरी मकर रेखा पे हो जाती है। इसके बाद बत्तीस नंबर प्रश्न है, कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? छियासठ, नब्बे, एक सौ अस्सी या तो तीन सौ साठ। तो आपका राइट आंसर एक सौ अस्सी होगा, एक सौ अस्सी होगा, यानी कुल अक्षांशों की संख्या एक सौ अस्सी होती है, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद अगला प्रश्न है, देशांतरों की संख्या कितनी है? तो देशांतरों की संख्या स्पष्ट है, तीन सौ साठ होती है, ऑप्शन नंबर डी हो गया। आगे चले हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में, विषुवत रेखा के समांतर कल्पित रेखाएं यानी कि जो काल्पनिक रेखाएं हैं वह क्या कहलाती है? अक्षांश रेखा, देशांतर रेखा, ग्रीनविच रेखा या मध्याह्न रेखा कहलाती है। तो आपका राइट आंसर अक्षांश रेखा होगी, ऑप्शन नंबर ए, यानी विषुवत रेखा के समानांतर जो काल्पनिक रेखाएं हैं वह अक्षांश रेखा के रूप में जानी जाती है। इसके बाद पैंतीस नंबर प्रश्न है, कुल प्रश्न की संख्या पचास रखी गई है। तेजी से हम लोग सभी प्रश्न को देखने का प्रयास करते हैं। पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिल, मिलाने वाली, इसको मिलाने पढ़िएगा, मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? यानी पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा देशांतर रेखा कहलाती है, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद छत्तीस नंबर प्रश्न है, प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? ऑप्शन है ग्रीनविच, सिडनी, ग्रीनलैंड या तो फिर इलाहाबाद। आपका right answer Greenwich, option number A.
अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य यानी ग्रीनविच रेखा से क्या समझते हैं, इसका क्या अर्थ है, यह पूछा गया है। जीरो डिग्री अक्षांश, जीरो डिग्री देशांतर, तो आपका राइट आंसर यही होगा जीरो डिग्री देशांतर। अगला प्रश्न है अड़तीस नंबर, मकर रेखा किस देश से होकर नहीं जाती है? तो आपका दक्षिणी अफ्रीका इससे जाती है, अर्जेंटीना से भी जाती है, चिली से भी जाती है, बट फिलीपींस से नहीं जाती है। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है उनचालीस नंबर, पृथ्वी के पृथ्वी एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? बारह डिग्री, पंद्रह डिग्री, अट्ठारह डिग्री या तो फिर बीस डिग्री। तो आपका राइट आंसर पंद्रह डिग्री हो जाएगा, यानी कि एक घंटे में पृथ्वी पंद्रह डिग्री देशांतर घूम लेती है। अगला प्रश्न है चालीस नंबर, किस देश से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? भारत, म्यांमार, इसके बाद है चीन और डी नंबर ऑप्शन है जायरे। तो यही जायरे से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। इसके बाद यहाँ से हम लोग प्रकाश चैप्टर है और यह भौतिकी से लिया गया है। भौतिकी का प्रकाश चैप्टर, लाइट चैप्टर है। पहला प्रश्न यहाँ पे यानी कि इकतालीस नंबर से प्रारंभ करेंगे, लेकिन भौतिकी का यह पहला प्रश्न होगा। प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? अनुप्रस्थ, अनुदैर्ध्य, उपर्युक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है, ऑप्शन नंबर ए। और वहीं पे यदि ध्वनि पूछी जाए, ध्वनि कौन सी तरंग है, तो यह अनुदैर्ध्य हो जाएगी। अगला है बयालीस नंबर प्रश्न, प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? न्यूटन, हाइगेंस, प्लांक या यहाँ पे फायराइडे लिखाना था, तो कुछ भी लिखा हो, चलिए यह आंसर तो होगा ही नहीं। प्रकाश के तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन हाइगेन ने किया था, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद तैंतालीस नंबर प्रश्न है, प्रकाश के चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन यह कहलाता है। क्लियर है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद चौवालीस नंबर प्रश्न, प्रकाश के वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया था? यानी कि प्रकाश का वेग सर्वप्रथम ज्ञात करने वाले कौन थे? ऑप्शन है गैलीलियो, न्यूटन, रोमर, इनमें से कोई नहीं, तो आपका राइट आंसर रोमर होगा। रोमर के द्वारा ही प्रकाश का वेग सबसे पहले ज्ञात किया गया था, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद पैंतालीस नंबर प्रश्न है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है, यानी किसमें अधिकतम होता है? हीरा, निर्वात, पानी, कांच। तो निर्वात अर्थात जहाँ पे हवा नहीं रहती है उसमें प्रकाश का, लाइट का वेग सबसे मैक्सिमम होता है, ऑप्शन नंबर बी सही है।
इसके बाद यहाँ से अम्ल, भस्म और लवण, यह chemistory का चैप्टर है। अम्ल, भस्म, लवण, इससे कुछ प्रश्न लिया गया है। तो पहला प्रश्न है, अम्ल वह पदार्थ है जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, इलेक्ट्रॉन फिर देता है, प्रदान करता है या प्रोटॉन देता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका ही सही होगा, सी, यानी कि प्रोटॉन वह प्रदान करता है, प्रोटॉन देता है अम्ल। इसके बाद सैंतालीस नंबर प्रश्न है, क्षार वह पदार्थ है जो प्रोटॉन देता है, प्रोटॉन ग्रहण करता है। तो यहाँ पे प्रोटॉन ग्रहण करता है, अम्ल का जस्ट उल्टा हो जाता है। इसके बाद अड़तालीस नंबर प्रश्न, अम्ल और क्षार की अभिक्रिया के फलस्वरूप बनने वाले पदार्थ को क्या कहा जाता है? अम्ल, लवण, ईस्टर, एल्कोहल। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे लवण हो जाएगा, यानी कि साल्ट। अम्ल और क्षार की जब प्रतिक्रिया होगी तो लवण का निर्माण होगा, ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद उनचास, उदासीनीकरण क्रिया में बनता है अम्ल, क्षार, लवण, लवण और जल। तो जब उदासीनीकरण की क्रिया होती है, यह एक रिएक्शन है chemistory का, तो लवण और जल का निर्माण होता है। और अंतिम प्रश्न है पचास नंबर, अम्ल एवं क्षार के परीक्षण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? लिटमस पत्र, कोबाल्ट पत्र, अमोनिया पत्र, इनमें से कोई नहीं। तो अम्ल और क्षार के परीक्षण के लिए क्या प्रयोग किया जाता है, आप ज़रूर कमेंट के माध्यम से जानकारी देंगे। और यह अंतिम प्रश्न है और इसका ज़रूर जवाब आप सही सही देंगे और इससे हमें ज्ञात होगा कि आप प्रारंभ से अंत तक वीडियो को भली भांति देखते हैं। इससे स्पष्ट हो जाएंगे हम कि हमारा जो, हमारी जो मेहनत है, हमारी जो इसमें पूरी एनर्जी जा रही है, हम जितने परिश्रम के साथ इस वीडियो को बनाते हैं, आप उतने ही मेहनत और लगन के साथ शुरू से अंत तक वीडियो देखते हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए पुनः उसी प्रकार के प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, good bye.